हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए खट्टे मीठे aam ka angura, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस। एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना लेट किए। तो मैंने यहाँ लिया है आम, चार कच्चे आम लिए हैं और आम को आपको छील लेना है। अच्छे से आम को छील लें और फिर इसके बाद छीलने के बाद आपको आम को बीचों बीच से कट करना है और आम को हार्डली चार पार्ट में ही डिवाइड करें। गुठलियाँ आपको नहीं निकालनी, गुठलियाँ रहने देना है। और फिर उसके बाद क्या, अच्छे से पहले आम को वॉश कर लें और फिर उसके बाद आपको लेना है एक पैन। पैन में डालना है एक चम्मच घी और फिर आपको इसमें डालना है जीरा, सौंफ और तेज़पत्ता, बस। और इसके बाद आपको डालना है आम और आम को आपको लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट तक पकाना है। जब आम हल्का पक जाए तब आपको इसे प्लेट में निकाल लेना है। देख सकते हैं आम पक चुका है और अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। फिर लेना है आपको हाफ बाउल चीनी और उसी बाउल से एक बाउल पानी लेना है आपको। क्वांटिटी हाफ और एक का रखना है आपको। अगर हाफ बाउल चीनी लिया है तो एक बाउल आपको पानी लेना है, ठीक है। और फिर थोड़ा सा ऐड करेंगे नमक, रेड चिली पाउडर और फिर अच्छे से इसको उबाल आने देंगे। और फिर उसके बाद ऐड करना है आपको रोस्टेड जीरा पाउडर। और जब बॉयल आ जाए अच्छे से तब इसमें आपको ऐड करना है आम, जो हमने फ्राई करके रखा था, भूंज के रखा था, देख सकते हैं। अब आम को डाल के आपको फिर से इसे कवर करके दो से तीन मिनट तक पकाना है, जब तक आम सॉफ्ट ना हो जाए। तो अब इसे हम ढक के दो से तीन मिनट तक पकाएंगे बॉयल आने तक। तो देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुका है। अब कितना अच्छे से ये बॉयल आ चुका है। चेक कर लें आम अच्छे से पका है या नहीं और फिर गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करें। बस क्या, खाइए, एंजॉय करिए। नए हैं तो subscribe करिए। Bye bye, take care.